नमस्कार साथियों, आज हम सीखने वाले हैं किसी संख्या का वर्गमूल ज्ञात करना, जिसे हम Square Root भी कहते हैं। तो देखिए मेरे साथियों, कई मेरे साथियों के मन में चलते रहता है कि सर वर्ग और वर्गमूल तो दोनों दिखते एक जैसे हैं, हम इन दोनों में अंतर कैसे करें। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर आपको वर्ग और वर्गमूल में अंतर को बताने वाला हूँ। जैसे कि अगर मुझे कहा गया कि दो का वर्ग ज्ञात कीजिए, दो का वर्ग ज्ञात करना है, तब मैं इसको कैसे लिखूंगा, ये लिखा जाएगा दो की घात दो बराबर, और वर्ग का मतलब होता है कि उस संख्या का उसी संख्या से हम करते हैं दो बार गुणा, और जो गुणनफल प्राप्त होता है वह उस संख्या का वर्ग कहलाता है। तब ये क्या लिखा जाएगा, ये लिखा जाएगा दो गुणा दो बराबर आ जाएगा चार। ठीक है साथियों, कुछ इस प्रकार से हम वर्ग को ज्ञात करते हैं। अब यदि मुझे कहा गया कि चार का वर्गमूल ज्ञात कीजिए, तब ये कैसे लिखा जाएगा, ये लिखा जाएगा वर्गमूल चार बराबर, वर्गमूल चार बराबर। अब यहाँ पर हम वर्गमूल को उतार देंगे, Square Root को उतार देंगे। अब हमें ये देखना रहता है कि जो चार है, जो हमें जो संख्या दी गई है वो कौन सी संख्या का वर्ग होता है। तो अब भी हमने निकाला था कि दो की घात दो बराबर आता है चार, तो चार की जगह मैं अब लिखने वाला हूँ दो की घात दो को, तो यहाँ पर आ जाएगा वर्गमूल दो की घात दो बराबर। अब हम इसको हल करने वाले हैं। तो यहाँ पर देखिए मैंने दो की घात दो को उतार दिया। अब इस वर्गमूल का मतलब होता है एक बटा दो, और इस एक बटा दो को हम यहाँ पर घात में लिख देते हैं। यहाँ का और यहाँ का, इन दोनों जगह का दो कट जाएगा, तब हमारे पास मिल जाएगा दो। क्या मिल गया साथियों, दो मिल गया। तो देखिए इन दोनों में अंतर क्या है, वर्ग जब हम किए तो छोटी संख्या बदल गई बड़ी संख्या में, और हमने जब वर्गमूल किया तो बड़ी संख्या बदल गई छोटी संख्या में। वर्गमूल हमें यह बताता है कि वह जो संख्या है वो कौन सी संख्या का वर्ग है, ये हमें ज्ञात करना होता है वर्गमूल में। यही मेन अंतर होता है कि वर्ग में छोटी संख्या बड़ी संख्या में बदल जाती है, और जबकि वर्गमूल में बड़ी संख्या छोटी संख्या में बदल जाती है। ये छोटी छोटी संख्याओं को तुम आसानी से ज्ञात कर लिए, लेकिन बड़ी संख्या अगर दे दी जाए तो उसका हम वर्गमूल Square Root कैसे ज्ञात करेंगे, आज मैं आपको बहुत बेहतरीन तरीके से इसको समझाने वाला हूं। तो देखिए साथियों, सबसे पहले हम इसको सीखने के लिए एक चार्ट बना लेते हैं। उस चार्ट को आपको याद रखना है, याद भी नहीं करना है, बस आपको एक बार प्रैक्टिस कर लेना है, फिर वो चार्ट आपको ऑटोमेटिक याद हो जाएगी। तो उस चार्ट को हम पूरा कंप्लीट पहले बना लेते हैं। कुछ इस प्रकार से हमारा चार्ट होने वाला है। देखिए तो यहाँ पर देखिए मैं इसको पहले तो बॉक्स में बदल देता हूँ, अलग-अलग बॉक्स बना लेता हूँ। देखिए ये जो चार्ट है आपको एक से दो बार प्रैक्टिस कर लेना है, फिर ऑटोमेटिक ये आपको याद हो जाएंगे। मैंने यहाँ पर लिख दिया संख्या, मैंने क्या किया यहाँ पर ऊपर में संख्या को लिख दिया, ऊपर में हम संख्या को लिखेंगे और इसके जस्ट नीचे हम उस संख्या के वर्ग को लिखने वाले हैं। यहाँ पर ये हो जाएगा संख्या की घात दो। तो यहाँ पर देखिए मैं रखूँगा एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ और यहाँ पर आ जाएगा दस। अब भाई ये तो संख्या ही लिखी गई है, मैंने संख्या ही लिखी है, इसको आपको क्या याद करने की जरूरत है। अभी तक तो हमने एक से लेकर दस तक की संख्या ही लिखी है, इसको कोई याद करने की जरूरत नहीं होती है। अब देखिए यहाँ पर है संख्या का वर्ग, और वर्ग का मतलब मैं आपको अभी बताया हूँ कि उस संख्या का उसी संख्या से हम करते हैं दो बार गुणा। अब मुझे यहाँ पर ज्ञात करना है एक का वर्ग, तो एक का आप एक से ही दो बार गुणा कीजिए, एक एकम एक, यहाँ पर आ जाएगा एक। क्या आ गया भाई, एक आ गया। अब इस संख्या दो, दो का हमें करना है वर्ग, तो ये लिखा जाएगा दो गुना दो, यहाँ पर आ जाएगा चार। अब इसको देखिए नौ, यहाँ पर दिया गया तीन, अब हमें तीन का वर्ग ज्ञात करना है, तब ये लिखा जाएगा तीन गुना तीन, यहाँ पर हो जाएगा नौ, यहाँ पर ये हो जाएगा चार चौके सोलह, यहाँ पर हो जाएगा पाँच पंच पच्चीस, अब छः लिखा जाएगा छः गुना छः, तो ये हो जाएगा छः छक्का छत्तीस। अब यहाँ पर सात, सात लिखा जाएगा सात गुना सात, सात ही सात ही उनचास, ये लिखा जाएगा आठ गुना आठ, ये हो जाएगा चौंसठ। इसी प्रकार से नौ, नौ गुना नौ लिखा जाएगा तो नौ निया होता है भाई इक्यासी। अब ये है दस, तो दस का वर्ग होता है सौ, दस दहम सौ। तो इसको आपको याद करने की जरूरत कुछ खास है नहीं, आपको एक बार क्या करना है, ऊपर में पूरी संख्या को लिखना है एक से लेकर दस तक, और उसके नीचे में उस संख्या के वर्ग को लिख लेना है। अब ये प्रश्न उठता है कि सर हम इस जो सारणी बनाए, यह जो सारणी बनाए उसका उपयोग हम कैसे करेंगे। ये मैं आपको प्रश्न की सहायता से ज़्यादा अच्छे तरीके से समझाने वाला हूँ कि जो हमने अभी यहाँ पर सारणी बनाया है उस सारणी का उपयोग किया है। तो चलिए एक उदाहरण देखते हैं हम। तो यहाँ पर दिया गया है संख्या छह हजार आठ सौ नवासी का वर्गमूल ज्ञात कीजिए। हमें ये संख्या दी गई है, इसका वर्गमूल ज्ञात करना है। तो कहने का मतलब ये है कि जो संख्या दी गई है वो किस संख्या का वर्ग है ये हमें पता करना है। तो देखिए हम इसको हल करेंगे तो सबसे पहले यहाँ पर लिखेंगे हम हल, हल लिख दिए। अब यहाँ पर हमें इस वाली संख्या का वर्गमूल Square Root ज्ञात करेंगे, तब हम इसको कैसे लिखेंगे, इसको कुछ इस प्रकार लिखेंगे छह हजार आठ सौ नवासी मैंने लिख दिया। अब देखिए साथियों, मैं एक एक करके जो जो स्टेप आपको बताते जाऊंगा उस स्टेप को आपको फॉलो करते जाना है और बस हम कुछ ही समय में इसको आसानी से हल करने वाले हैं। तो सबसे पहला जो हमारा काम होगा वो ये होगा कि हमें जो संख्या दी गई है उसमें हम इकाई की तरफ से जोड़ा बनाते हुए आएंगे, दो दो का जोड़ा बनाते हुए आएंगे। यहाँ पर देखिए मैं इकाई की तरफ से जोड़ा बनाते हुए आ रहा हूँ। यहाँ पर जो 89 लिखा है, जो 89 लिखा है इससे हम पहला जोड़ा बनाने वाले हैं, ये हमारा हो जाएगा पहला जोड़ा। अब 89 के बाद हमें मिल गया है 68। अब 68 अड़सठ से हम अपना दूसरा जोड़ा बना लिए। हमें जो चार अंकों वाली संख्या दी गई थी हमने वहां से दो अंकों वाली सॉरी दो जोड़ा बना लिया है। अब यहाँ पर साथियों आपको एक बात ध्यान में रखना है कि हमने दो जोड़े बनाए हैं, हमने दो जोड़े बनाए हैं 89 और 68। तब हमें यहाँ पर अपना उत्तर पता चल जाता है कि हमें जो उत्तर मिलने वाला है वो दो अंकों वाली होने वाली है। कितने अंकों वाली? दो अंकों होने वाली है। यहाँ पर अगर हमें तीन जोड़ा मिलता, तीन जोड़ा बनते, तब हमें जो उत्तर होगा वो उत्तर तीन अंकों वाली होती। यहाँ पर उत्तर जो हमें दो अंकों मिलने वाली है क्योंकि हमने यहाँ पर दो जोड़े बना लिए हैं। और पहला हमारा जोड़ा है वो क्या है साथियों, ये है 89, मैंने वापस से उतार लिया। और दूसरा हमारा जोड़ा है भाई वो क्या है, 68, मैंने यहाँ पर एक लाइन खींच दी कुछ इस प्रकार से। अब यहाँ पर आपको ध्यान रखना है 89 से और 68 से हमें अलग-अलग संख्या मिलने वाली है। मैंने कहा है कि हमें दो अंकों वाली संख्या मिलेगी और पहली जो संख्या है इकाई की संख्या है वो 89 से मिलेगा और 68 से हमें दहाई का संख्या मिलने वाला है और उन दोनों को हम एक साथ लिख देंगे और वही हमारा उत्तर हो जाएगा। तो मैंने कहा है कि 89 से हमें इकाई का अंक मिलने वाला है तो मैंने यहाँ पर लिख दिया इकाई, और 68 से हमें दहाई का अंक मिलने वाला है तो मैंने यहाँ पर लिख दिया दहाई को। अब आगे, अब आगे हमारा काम क्या होगा, अब देखिए यहाँ पर जो 89 दिया गया है उसके इकाई के अंक को देखिए यहाँ पर 9 है। क्या है साथियों, 9 है। तब हमें अपने सारणी में चलना है और देखना है कौन-कौन सी संख्याओं में 9 आता है, कौन-कौन सी संख्याओं के वर्ग में 9 आता है, ये हमें चेक करना है। तो देखिए यहाँ पर 9 आया है और यहाँ पर भी 9 आया है, इन दोनों जगह, इन यहाँ पर और यहाँ पर, इन दोनों जगह पे 9 आया है। तो देखिए हम इकाई का अंक कैसे ज्ञात करने वाले हैं वो आप देखिए। और किसी भी सारणी में जो है वो 9 नहीं आया, केवल 3 में आया है और 7 में आया है और कहीं पर भी नहीं आया। तब हमारे इकाई की जगह, इकाई की जगह या तो 3 होगा, क्योंकि देखिए यहाँ पर क्या हो जाएगा, 3 का वर्ग होता है 9, 3 का वर्ग क्या होता है 9 होता है। तब हमारे इकाई अंक में या तो 3 होगा या फिर 7 होगा, क्योंकि 3 की घात 2 बराबर होता है 9, क्योंकि 7 की घात 2 बराबर होता है 49। तब हमने अपने इकाई का अंक पता कर लिया। हमारे जो इकाई के अंक में मिलने वाली संख्या है वो होगा 3 या फिर 7। हमें कंफर्म या फिर फिक्स आंसर हमें नहीं मिला है, हमें हमें यहाँ पर कम से कम ये तो पता चल गया कि इकाई के अंक में 3 होगा या फिर 7 होगा, इसके अलावा कोई और नहीं होगा। हमने ये पता कर लिया। अब यहाँ से देखिए 68 से हमें दहाई का अंक मिलता है। अब इसको हम कैसे ज्ञात करेंगे वो आप देखिए कि हमें 68 से कैसे दहाई का अंक मिलने वाला है। तो ठीक है साथियों, अब हम इसको चेक कर लेते हैं। तो देखिए अड़सठ से हमें मिलने वाला है दहाई का अंक। हमें ये देखना है कि जो अड़सठ है वो कौन सी संख्या के वर्ग के निकट है। यहाँ पर देखिए संख्या एक है और उसका वर्ग है एक। अब एक और अड़सठ में बहुत अंतराल हो जाएगा, बहुत गैप हो जाएगा। तब यहाँ पर जो है अड़सठ में एक और बहुत अंतर है, हमारा जो उत्तर दहाई का अंक होगा वो एक तो हरगिज नहीं होगा। हमें क्या करना है, एकदम समीप वाले को लेना है और वही हमारा दहाई का अंक होगा। अगर मैं लूँ दो संख्या को और दो का जो वर्ग होता है वो होता है चार, अड़सठ और चार में बहुत अंतर होगा, मैं अब दो को भी नहीं लूँगा। अब यहाँ पर संख्या तीन और तीन का वर्ग होता है नौ और यहाँ पर देखिए अड़सठ, नौ और अड़सठ में बहुत अंतर हो जाएगा, मैं अब तीन को भी काम में नहीं लूँगा। यहाँ पर चार का वर्ग होता है सोलह, सोलह और अड़सठ में भी बहुत अंतर है। पाँच का वर्ग होता है पच्चीस, पच्चीस और अड़सठ में भी बहुत अंतर है, पाँच को भी काम में नहीं लेंगे। छः का वर्ग होता है छत्तीस और छत्तीस और अड़सठ में भी बहुत अंतर है। सात का वर्ग होता है उनचास, उनचास और अड़सठ, ये कम से कम कम अंतर है, कभी हमें कम अंतर तो मिला है। और आगे हम चलते हैं, और आगे हम चलते हैं, यहाँ पर दिया गया संख्या आठ और आठ का वर्ग होता है चौंसठ। अब यहाँ पर देखिए साथियों, जो चौंसठ है वो अड़सठ के करीब आ गया है। हमें करीब वाला, समीप वाला संख्या ही खोजना था, हमें मिल गया है, क्योंकि चौंसठ जो आठ का वर्ग है वो अड़सठ के करीब है। तब हम कहेंगे कि दहाई के अंक में आठ आएगा, दहाई के अंक में क्या आएगा, आठ आएगा। हमने इसको कैसे पता किया, जो अड़सठ है, जो अड़सठ है वो कौन सी संख्या के वर्ग के निकट है, तो अड़सठ जो है संख्या आठ के वर्ग के निकट है। हमने पता कर लिया दहाई का अंक, दहाई का अंक हमें मिलने वाला है आठ। देखिए साथियों, दहाई का अंक हमें एकदम फिक्स मिल गया कि दहाई में आठ ही आएगा और इकाई में तीन आ सकता है या फिर सात आ सकता है। तो हमें जो उत्तर मिलेगा वो क्या क्या मिल सकता है, या तो वो तिरासी हो सकता है या तो वो सत्यासी हो सकता है। अब इन दोनों में से ही हमारा कोई एक उत्तर है, इन दोनों में से ही हमारा कोई एक उत्तर होने वाला है। अब हम अपने उत्तर को कैसे पता करेंगे, ये प्रश्न खड़ा हो जाता है। तब देखिए साथियों, आगे हम क्या करेंगे, अब हम ये करने वाले हैं कि तिरासी और सत्यासी के बीच में हमें एक ऐसी संख्या खोजना है जिसके इकाई अंक में पाँच होता है। तो मैं क्या कर रहा हूँ, पहले तो तिरासी और सत्यासी के पूरे अंकों को लिख लेता हूँ। तो तिरासी के बाद आता है चौरासी, चौरासी के बाद आता है पचासी और पचासी के बाद आता है साथियों छियासी। तब हमें क्या करना था, तिरासी और सत्यासी के बीच में एक ऐसी संख्या है जो पचासी, जिसके इकाई अंक में क्या है, पाँच है। अब हम पचासी को काम में लेने वाले हैं। अब इसका काम क्या होगा वो आप आगे सुनिए। तो पचासी का हमें यहाँ पर निकालना है वर्ग, क्या करना है, वर्ग निकालना है। और पचासी का वर्ग मैं यहाँ पर आपको Ekaadhikena poorvena विधि की सहायता से बताने वाला हूँ। तो Ekaadhikena poorvena विधि में क्या होता है, पहले जो पचासी दिया गया है, पचासी में हम इकाइयों का करते हैं गुणा, यहाँ पर हो जाएगा पचासी गुणा पचासी और पचासी में इकाई का अंक हो जाएगा पाँच और दूसरे वाले पचासी में भी इकाई का अंक हो जाएगा पाँच और पाँच और पाँच का हम यहाँ पर करते हैं गुणा, तब हमें उत्तर को जो है वो हमें दायां भाग मिल जाता है पच्चीस। अब यहाँ पर एकाधिकन करना है तो आठ का हम करते हैं एकाधिकन, आठ का जब हम एक अधिक करेंगे तो ये हो जाएगा नौ, आठ और नौ का जब हम गुणा करेंगे तो ये हो जाएगा आठ निया बहत्तर। हमें पचासी का वर्ग मिल गया है सात हज़ार दो सौ पच्चीस। अब इस सात हज़ार दो सौ पच्चीस का हम कहाँ उपयोग करने वाला है, क्या उपयोग करने वाले हैं, वो अब आगे सुनिए आप। तब देखिए जो हमें संख्या दी गई थी आठ हजार सॉरी छः हजार आठ सौ नवासी और जो हमने पचासी का वर्ग हम निकाला है सात हज़ार दो सौ पच्चीस, ये छोटी है कि बड़ी? अगर जो संख्या हमें दी गई है वो इस संख्या से छोटी हो जाएगी तब हम यहाँ पर छोटी वाली संख्या को इकाई की जगह रखेंगे, और यदि जो संख्या दी गई है वो अगर संख्या बड़ी हो जाएगी यहाँ पचासी की घात दो से, तब हम यहाँ पर बड़ी वाली संख्या को रखेंगे अपने इकाई के स्थान पर। तो यहाँ पर हम अब देखते हैं छह हज़ार आठ सौ नवासी जो है सात हज़ार दो सौ पच्चीस से छोटी संख्या है, तब हम यहाँ पर छोटी वाली संख्या को काम में लेने वाले हैं। तो यहाँ पर साथियों, यहाँ पर ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा तिरासी। क्या हो जाएगा साथियों, तिरासी हमारा उत्तर होने वाला है। सत्यासी क्यों नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पर जो हमें संख्या दी गई थी वो सात हज़ार दो सौ पच्चीस से छोटी संख्या है, हमें छोटी वाली संख्या को काम पर लेना है। तो अंतिम लाइन में हमारा उत्तर लिखा जाएगा साथियों, ये क्या लिखा जाएगा वो आप सुनिए, ये हो जाएगा वर्गमूल छह हज़ार आठ सौ नवासी बराबर, हमने इसका उत्तर पता किया है तिरासी। कहने का मतलब ये हुआ कि जो तिरासी का वर्ग है, तिरासी का वर्ग ये कितना आएगा, छह हज़ार आठ सौ नवासी आएगा। तो देखिए हमने बस कुछ ही मिनटों में इसको हल कर लिया। अगर आप ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे तब आप इसको बहुत ही कम समय में एक से दो मिनट में या फिर तीस से चालीस सेकंड में भी इसको बड़ी आराम से हल कर पाएंगे। मैंने जो जो आपको स्टेप बताया, जो जो पहले हमने काम किया है उसको आपको फॉलो करना है ताकि आप इसको अच्छे से कर पाओगे। अब साथियों हम मिलेंगे एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक।